पिपरिया सीमेंट रोड ज्वेलर्स की दुकान पर मंगलवार को एक महिला के झोले से पैंतालीस हजार रुपए चोरी हो गए। वारदात को दो युवतियों ने अंजाम दिया है। यह पूरा घटनाक्रम CCTV कैमरे में कैद हो गया है। चोरी करने वाली महिलाएं फिलहाल पुलिस गिरफ्त से बाहर हैं। फुटेज के आधार पर मंगलवार को पुलिस ने चोरी का मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी गई है। टीआई उमेश तिवारी ने बताया, महिला ने अपनी बहू शशि अहिरवार के साथ Punjab national bank cement road Pipariya से पैंतालीस हजार निकाले थे। इसके बाद दोनों ज्वेलर्स की दुकान गई। सफेद थैले में पैसे और पासबुक रखे थे। महिला जब विजय ज्वेलर्स के सामने पहुंची तो उसका बेटा दीपक बमहोरिया मिला। इसके बाद तीनों विजय ज्वेलर्स के अंदर जाने लगी। तभी सीढ़ियों पर दो युवतियों पास पहुंची। उनमें से लाल सूट वाली लड़की महिला के आगे आ गई, जबकि हरे सूट वाली लड़की पीछे सीढ़ी चढ़ने लगी। जब महिला ने अंदर जाकर अपना थैला देखा तो थैला कटा हुआ था, उसमें पासबुक और पैसे नहीं थे। महिला ने शिकायत की है कि उन्हीं दोनों लड़कियों ने थैला काट कर रुपए और पासबुक चोरी किया है। CCTV फुटेज के आधार पर दोनों शातिर युवतियों ने अड़तीस सेकंड में पैंतालीस हजार की चोरी को अंजाम तक पहुंचाया। जैसे ही महिला ज्वेलर्स की दुकान की पहली सीढ़ी चढ़ी, उसी बीच लाल सूट पहने युवती उसके आगे पहुंच गई। वहीं पीछे हरे सूट में दिख रही आरोपी महिला ने शातिर अंदाज में प्लास्टिक का झोला काटना शुरू कर दिया। इसके बाद राशि और पासबुक लेकर फरार हो गई। इसके बाद राशि और पासबुक लेकर फरार होती CCTV फुटेज के नजर में आई। कुछ सेकंड बाद गुलाबी सूट वाली महिला आरोपी भी भागती हुई दुकान से निकल गई।